नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ अपने देश में घटित वैसी घटनाओं की जो आँख खोलने वाली है और हमारे संसदीय लोकतंत्र के लिए और अपने देश की एकता अखंडता के लिए कितने MEMORABLE MEMORABLE इवेंट्स हैं। आज जो अपने देश की स्थिति है, सत्ता पक्ष और विपक्ष में इतनी दूरियाँ बढ़ गई हैं, इतनी कटुता है कि देश की जनता यह सोचने को बाध्य है कि आने वाले कल में क्या होगा। मैंने कुछ घटनाओं का संकलन किया है। हिंदुस्तान अखबार में छपी हुई एक लेख की जो 16 सितंबर 2022 को छपा था, और ये लेख है श्री केसी त्यागी साहब का, जो लोकसभा राज्यसभा में सदस्य रहे हैं, जो जननायक कर्पूरी ठाकुर, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और श्री चौधरी चरण सिंह जी के सहयोगी भी रहे हैं राजनीति में, और आज भी काफ़ी सक्रिय हैं और ये मुख्य प्रवक्ता और सलाहकार हैं जनता दल यूनाइटेड पार्टी के। पहली घटना, मैं पहली घटना का वो जिक्र कर रहे हैं कि जयप्रकाश बाबू पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को जब भी पत्र लिखते थे तो उसमें वो भाई साहब लिखते थे तथा इंदिरा जी को वो इंदू के रूप में संबोधित किया करते थे। और इंदिरा जी जब भी जयप्रकाश बाबू को पत्र लिखती थी तो वो अंकल के रूप में संबोधित किया करती थी। उन्नीस सौ सत्तावन में लोहिया जी ने रायबरेली में श्री फिरोज गांधी जी के विरुद्ध सोशलिस्ट पार्टी का टिकट दिया था श्री नंद किशोर नामक साधारण कार्यकर्ता को, जो नाई जाति से आते थे। नॉमिनेशन की कुछ राशि स्वयं लोहिया जी ने उन्हें दी थी, परंतु फिर भी राशि कम थी। अतः जिला पदाधिकारी ऑफिस के सामने वे जनता से एक एक रुपया सहयोग ले रहे थे। कुछ दूरी से फिरोज गांधी देख रहे थे। उन्होंने श्री नंद किशोर जी को बुलाकर अनुरोध किया कि घट रही राशि वे उनसे स्वीकार करें। हाथ जोड़कर श्री नंद जी ने अस्वीकार किया। श्री फिरोज गांधी ने कहा कि आपने जनता के बीच प्रचार में मुझे मुझसे आगे हो गए आप। चुनाव के दौरान भी और चुनाव के बाद भी दोनों का संबंध काफ़ी स्नेहपूर्ण बना रहा।
1977 में इंदिरा जी चुनाव हार जाती हैं। जयप्रकाश बाबू कुछ पत्रों का पुलिंदा लेकर इंदिरा जी के एक सफदरजंग आवास पहुँचते हैं। ये वो पत्र हैं जो कमला नेहरू ने प्रभात प्रभावती जी को लिखे थे। इनमें कुछ पारिवारिक द्वंद्व का भी उल्लेख था। दोनों की आँखों से आँसू छलकते हैं। जयप्रकाश जी कहते हैं कि इंदु, इन पत्रों को आप रखिए, अन्यथा सार्वजनिक हो जाने पर असुविधाजनक स्थिति पैदा हो सकती है। जयप्रकाश आंदोलन के समय श्री चंद्रशेखर संसद मार्ग स्थित थाने जाते हैं। यह पूछने कि जयप्रकाश जी की गिरफ्तारी का कारण क्या है, तो इन्हें भी गिरफ्तार कर पटियाला जेल भेज दिया जाता है। 1977 में चुनाव में इंदिरा जी चुनाव हार जाती हैं और जनता पार्टी की सरकार बनती है, तो चंद्रशेखर जी कुशल क्षेम पूछने इंदिरा जी के पास जाते हैं। इंदिरा जी उनसे कहती हैं कि उनके सामने आवास की समस्या है, चूँकि मोरारजी देसाई और चौधरी चरण सिंह आवास का विरोध कर रहे हैं। चंद्रशेखर मोरारजी देसाई के पास जाते हैं तथा बहस के बाद इंदिरा जी को आवास आवंटित होता है। उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा जी की दुखद हत्या होती है और राजीव गांधी पीएम बनते हैं। चुनाव होता है, चंद्रशेखर चुनाव हार जाते हैं। उनके समक्ष भी आवास की समस्या आती है। उन्हें राजीव गांधी का संदेश आता है कि चंद्रशेखर जब तक चाहें सरकारी आवास में रहें। 1977 में जनता पार्टी की सरकार बनती है। श्री अटल बिहारी वाजपेयी विदेश मंत्री बनते हैं। जब वे कार्यालय जाते हैं तो बदलाव के रूप में देखते हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की तस्वीर वहां नहीं है। श्री वाजपेयी बिगड़ जाते हैं। तुरंत ससम्मान तस्वीर लगाई जाती है। पीवी श्री पीवी नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री थे तो भारत का पक्ष यूएन के एक बैठक में रखने के लिए प्रतिनिधिमंडल जेनेवा भेजा जाता है। इस प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व विपक्ष के नेता श्री वाजपेयी जी करते हैं। इसमें एक सदस्य श्री फारूक अब्दुल्ला भी होते हैं। उन्नीस सौ चौरासी नवासी प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे, उन्हें पता चला कि श्री वाजपेयी जी अस्वस्थ हैं। श्री गांधी श्री वाजपेयी को देखने उनके आवास पर जाते हैं। अमेरिका में इलाज कराने की सलाह देते हैं। इसमें बहुत दिन अमेरिका में रहना भी था, खर्च बहुत था। उसी समय यूएनओ में एक भारतीय प्रतिनिधिमंडल भेजा जाना था। श्री राजीव गांधी ने उस शिष्टमंडल में श्री वाजपेयी जी को भेजा। भारतीय राजदूत के साथ डॉक्टरों की टीम श्री वाजपेयी जी की जांच करता है, दूतावास इलाज की सारी व्यवस्था करता है और बहुत दिन बाद पूरी तरह स्वस्थ होकर श्री वाजपेयी भारत लौटते। मैं यहाँ पर यह कहना चाहूँगा कि श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने अपने संस्मरण में भी लिखा है, उन्होंने स्पष्ट कहा कि उनकी जो ज़िंदगी है वो राजीव गांधी ने बचाई है। अगर उस समय मतलब कि उन्नीस सौ चौरासी से नवासी के बीच श्री वाजपेयी जी का इलाज नहीं होता तो शायद बहुत ही गंभीर स्थिति पैदा हो सकती थी। ये हमारी जो देश की संस्कृति है, सभ्यता है, मेल मिलाप की स्थिति है, ये सभी उदाहरण ऐसे हैं जो भारतीय लोकतंत्र के लिए एक संदेश देते हैं। हम लोग ये आशा करें कि आने वाले कल में जो अभी जो स्थिति है इसमें जरूर बदलाव होगा, सत्ता पक्ष और विपक्ष में जरूर समन्वय की स्थिति आएगी और भारतीय लोकतंत्र पुनः उस दौर में लौटेगा जब पूरी दुनिया कहेगी कि भारत का लोकतंत्र बहुत ही सुदृढ़। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।